हलो दोस्तो आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुती टेस्टी और जल्दी से बन जाने वाले आईस क्रीम की रेसिपी से करूँगी जिसे बनाने के लिए जो सारे इंग्रीडेंट होंगे आपको घर में ही मिल जाएंगे हम इसे बहुत यसानी से बना के रेडि करेंगे और खाने में इसका स्वाद भी बहुत जादा लाजवाब है आप लोग इसे वर्त में भी खा सकते हो क्योंकि हमने कोई भी ऐसी चीज़ में नहीं डाली है कि आप इसे वर्त में ना का पाए आप लोग वर्त में भी इसका पू अच्छी से उबाली आने तक गाड़ा कर लेना है यानि कि इसको हमें ठिक करना जब तक कि चार कप में से सिर्फ दो कप ही नहीं रह जाते अगर आप लोगों को बिल्कुल कम दूद से आइस क्रीम बनानी है तो उसका वीडियो भी मेरे चानल पर मैंने अपलोड किया है प्रोसेस करना है मलाई को इस तरीके से मिलाते जाएंगे और अब यहां पर हम इसके अंदर थोड़ा सा मीठा एड़ करेंगे यानि कि हमें चीनी डालनी है तो जब यह थोड़ा आधा हो जाएगा यानि कि थोड़ा कम कॉंटिटी में रह जाएगा तब उसी टाइम पर यहाँ पर चाहर है और अब यहां पर Che Bird करिये और यानि और यहां पर यह तो तो दोंटी नहीं है तो चीनी डालनी हो जाएग अब यहांपर अच्छे तरे यह रबडिदार वो जाए अब यहां पर friends मैंने low flame पे दूद को छोड़ दिया था और यहां पर मैंने जो काजू थे friends उसे भिगो के रख दिया था तो आदे घंटे में काजू बहुत सोफ्ट हो गया थे मैंने गरम पानी डाल के रखा था friends तो आदे एक घंटे के करीबी बहुत सोफ्ट हो जाते हैं त तो friends यह एक दब fine grind नहीं हुआ था क्योंकि मिक्सिका जार काफी बड़ा है मेरा तो आप चाहे तो से सिल्बटे पर भी पी सकते हो या फिर आपका मिक्सिक जग चोटा है तो बहुत अच्छे से पेस जाएगा अब देखिए यहां पर थोड़ा सा दरदर रह गया था friends तो क अगर जो इलाइश्ट्री हमने ली थी उसका लोगों को से बीज डालने है छिलका एक साइट कर दीजेगा अभी आप इसको चलाएंगे और थोड़ी देर पकाने के बाद यह रेडी हो जाएगा मैं दिखाऊंगे आपको कि यह कितना जादा थिक जो है friends यहां पर हो चुका है तो अभी इसी टाइम पर मैं गशा फ्लेम ओफ कर दूंगी क्योंकि ठंडा होने के बाद आप वार जाता Griff को जाएगा तो अभी मैं इसको ठंडा करी हूं करीच हुँरें थाकि जादा घाड़जाब कर देख सकते हैं पहले से कितना जादा घाड़ा हो चुका है आप देख सकते हैं रबडी जासा का जो टेक्स्चर है वो आया है अब यहां पर डाल देंगे जार के अंदर मिक्सर जार के अंदर और एक बार और मिक्सर को गुमाएंगे ताकि जो मलाई वगएरा है और जो जो ड्राइफूट्स है अच्छे से नहीं पिसे हैं तो वह भी अ तो अभी एक बार और इसको हम चला लेंगे तो फिर्ट्स यहां जमाने के लिए इस तरीके के कब थे मेरे पास यह जो बच्चे चोकलेट बगरा काते तो उसी से बच्चेते मैंने उठा के रख लिया थे और एक महां नारियल का इस तरीके का जो खोल होता है वो लिया है कि किसमें बहुत टेस्टी मतलब फ्लेवर सा आता है आप देखेगा बनाकर के अब यहां पर मैसके अंदर भर रही हूं जो हमारा मेक्चर था आइसक्रीम वाला तो वह मैं सारी चीजों के अंदर डाल दूंगे काफी सारी आइसक्रीम उससे बन गई थी इसके अलावा भी मैं पास क्लीन रैप था तो वह मैंने लगा दिया है अब मैसे और नाइट के लिए रखोंगी क्योंकि मैंने शाम के टाइम आइसक्रीम बनाई तो अब या फिर अगर दिन में जमारे तो 6-7 घंटे में यह अच्छे से जम जाएगा सैट हो जाएगा तो अब इसको जमने के लि घर में बहुत असानी से आप इसको बना के रेडी कर लेंगे मार्केट में तो बहुत मेंगा पड़ेगा वीडियो गर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजेगा फ्रेंट्स और फैमिली के साथ जरूर शेयर कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा अगर आप लोग पहली बार आए हैं और बेल आइकन की बटन को फ्रेंट्स जरूर से प्रेस कीजेगा ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेस सबसे पहले आपके पास पहुँचे